किसान की समस्या एक बार एक गाउं में किसान अपने दुखों से बहुत दुखी था किसी ने उसको बताया कि तुम अपने दुखों के समाधान के लिए गौतम बुद्ध की शरन में जाओ वे तुमारे सभी दुखों का समाधान कर देंगे यह सुनकर किसान गुद्ध की शरण में चला लिया, वैं गौता मुद्ध के पास पहुचा और कहा ये महात्मा मैं इंसान हूँ और मैं अपनी जीवी का चलानी के लिए केती करता हूँ, लेकिन कई बार वर्षा पर्याफ्ट नहीं होती है और मेरी फसल बरबाद हो जाती है, किसान ने आगे कहा, मैं विवाहेत हूँ, मेरी पत्नी मेरा ख्यार लगती है और मैं उससे द्रेम करता हूँ, लेकिन कभी-कभी मैं मुझे परिशान करती है, जिससे मुझे लगता है कि मैं उससे उपता गया हूँ, और मुझे लगता है कि अगर मैं मेरी जीवें में नहीं तो कितना अच्छा होता गौता गुद्ध उस किसान की बाग शांती पूर्वक सुन्दे रहे किसान ने आगे कहना जारी रखा और बोला मेरी बच्चे भी है वो अच्छे हैं लेकिन कभी-कभी वो मेरी बाग नहीं मानते और उस समय मुझे बहुत पूर्वध आता है लगता कुछ शब्द भी नहीं कहा किसान अपनी समस्यां बताता चला गया और आखिर में किसान के पास बताने को कोई में समस्या नहीं बची अपना मन हलका हुजाने की बाद वैच्छो को गया और बुद्ध के जवाब की प्रतिक्षा करने लगा लेकिन बुद्ध ने कुछ नही विdira किसान को प्रिकानों पर यकीन नहीं हुआ यह आप क्या क है रहे हैं नोक्त हुगत गेश्टाइल किसान के तब यहाइन अय जीन पर्याइक रहे हैं दॉक हुजडी सर शबभि निवारं नहीं करिए। मैं जीवन चक्र है इससे कोई नहीं निकल सकता है वाएध्यक्ता में अमारा जीवन का अट्नाईयों से बड़ा हुआ है नेरा तुम्हारा और सभी लोगो का जीवन समस्याहों सी ग्रसित है इसलिए मैं इन समस्याहों का समधान नहीं कर सकता हूँ यदि तुम किसी कि एक समस्या का उपाई भी कर लो तो उसके स्थान पर एक नहीं समस्या खड़ी हो जाएगी यहीं जीवन का अकल सत्य है यह सुनकर किसान क्रोधित हो गया और बुला सब लोग कहते हैं कि आप महात्मा हैं मैं यहाँ एक आस लिकराया था कि आप मेरी साहता करेंगे मगर आप मेरी समस्याओं का समाधान नहीं कर सकते तो मेरा यहाँ आना व्यार्थ हुआ इसका मज़़भ सभी लोग जूड़ होते हैं मैं बेकारी आपके पास आया इतना मोलकर किसार उपकर जाने लगा तबी बुद्ध ने कहा मैं तुम्हारी इन समस्याओं का समाधान तो नहीं कर सकता हूँ लेकिन हाँ मैं तुम्हारी एक दूसरी समस्या का समादान कर सकता हूँ किसाम ने आश्याले से कहा इन समस्याओं के रावा दूसरी समस्या बला वैं कोजी समस्या है बुद्वी ने कहा वैं यही है कि तुम नहीं चाते कि तुम्हारी जीवन में कोई समस्या हो यही समस्यां के कारणी उसकी समस्यां कर जन्मुआ है तुम इस बात को स्वीकार कर लो कि सभी के जीवत में समस्यां होती है कतनाईया होती है तुम सोचते हो कि तुम इस दुनिया में सबसे ज़्यादा दुखी हो और तुमारे जितना कोई और दुखी नहीं है तुम अपने आज पास देखो क्या बोलों तुम से कम दुखी है तुमें अपना दुख बड़ा लगता है लेकिन जो लोग तुमारे आज पास रहते हैं उनको उनका दुख बड़ा लगता है इस दुरिया में सभी को अपना दुख बड़ा लगता है जागे दुख छोटा हो या फिल बड़ा हो लेकिन वैं जिसके साथ घटरा है वो इसके लिए वैं दुख बड़ा प्रतिध होता है अगर तुम लियान ऊपन देखोगे तो समझ जाओगे यह जीवन सुख दुख से बड़ा हुआ है इसको तुम कभी नहीं बना सकते हो लेकिन हाँ तुम सुख दुख के ऊपर अवश्यू उट सकते हो यह तुमारी यह समभब है सुख और दुख को हम आने से रोक नहीं सकते हैं लेकिन सुख और दुख का हम पर कोई प्रवाब न पड़े ऐसी विवस्ता हम कर सकते हैं और इसे शुरुवात इसे तत्य को समझने के साज शुरू होती है कि हम कुछ भी कर ले, जीवन में सुपदुख आ रही है, लेकिन हमें उससे विच्रित नहीं होना चाहिए, इसलिए आज इसे तुम ये जानना चेरो दो, कि तुम्हारे जीवन में कोई समस्या यह ना है, और समझ शुकाता कि अब उसे क्या करना है, मित्रो यह जीवन सुपदुख से बढ़ा गुआ है, ऐसे में यह सोचना गलत है कि दुख कभी आई ही नहीं, इसका आनी से भगवान भुत दुआरा कही कही बाते हमें दुख से घबराने या सुख में अत्यात उत्साहित होने की ज